नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल जिसका नाम है Kewal Exam. आज इसमें जो देखने जा रहे हैं हम लोकपाल के बारे में देखने जा रहे हैं, क्योंकि जो हमने पढ़े थे सुर्खियों में रहने वाले महत्वपूर्ण संवैधानिक, सांविधिक और कार्यकारी निकाय के बारे में हमको पढ़ना है। कौन सा? कॉन्स्टिट्यूशनली, स्टैट्यूटरी और एग्जीक्यूटिव बॉडी के बारे में हमको पढ़ना है, जो कि सभी देखेंगे अलग-अलग होती हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करिए और अपने सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए। आपको ये ध्यान होना चाहिए क्या यूपीएससी के लिए सबसे अच्छी जो करंट मैगजीन मानी जाती है वो विजन आईएएस की। आप देखेंगे कि विजन आईएएस की जो PT 365 होती है वो सबसे बेस्ट मानी जाती है। तो इसी को आज हम लोग पढ़ रहे हैं। मैं पूरा नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं थोड़ा थोड़ा समझा रहा हूँ इसमें से, और आप भी एक बार अपने से पढ़िएगा, इसके छोटे नोट्स बनाइएगा और जो जहाँ जहाँ से प्रश्न बनने की संभावनाएं हो सकती हैं उस उस चीज़ को मैं हाईलाइट भी कर रहा हूँ। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला है लोकपाल। एक उच्च स्तरीय खोज समिति ने लोकपाल के अध्यक्ष और सदस्यों के पदों के लिए आवेदन प्राप्त करने की तारीख बढ़ा दी है। लोकपाल के बारे में देख लेते हैं। भारत में एल एम सिंधिया ने लोकपाल लोकायुक्त शब्दावली का इस्तेमाल किया था। हालांकि देश में लोकपाल शब्द का पहली बार प्रयोग 1966 में प्रशासनिक सुधार आयोग की एक रिपोर्ट में किया गया था। लोकपाल का गठन लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 के तहत एक सांविधिक निकाय के रूप में किया गया था। ये देखिए आ गया सांविधिक, यानी कि स्टैट्यूटरी निकाय है, याद रखिएगा। कैसी है ये? ये एक स्टैट्यूटरी निकाय है, ये कहीं से भी आपका कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा है, बस गेम इसी में होगा। आप पहले देखेंगे कि लिख देगा ये एक संवैधानिक निकाय है जो कि गलत मान लिया जाएगा। आपको बहुत ध्यान से देखना है। एक ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे आप प्रश्न का, तो दूसरे प्रश्न का पूरा ये एम एल सिंधिया समिति के बारे में होगा, और हो सकता है ये पूछ ले कि प्रशासनिक रिपोर्ट जो आई थी हमारी उन्नीस सौ छियासठ में, उसके बारे में पूछ ले। आगे देखते हैं, यह अधिनियम संघ के लिए लोकपाल और राज्य के लिए लोकायुक्त के पद का सृजन का प्रावधान करता है। अब पीसीएस में क्वेश्चन बनेगा तो ऐसे घुमा के बोलेगा कि, अ, केंद्र के लिए लोकायुक्त एवं राज्य के लिए लोकापाल, लोकपाल के लिए ये बनाया गया है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, गलत हो जाएगा। केंद्र के लिए लोकपाल है और राज्य के लिए लोकायुक्त है। इसका उद्देश्य लोक पदाधिकारियों के लिए भ्रष्ट आचरण की जांच करना है। मतलब कुल मिला के जो लाल फीताशाही ना हो पाए और लाल फीताशाही के कारण जो धन इकट्ठा हुआ है उसके लिए जांच करना है।
अधिनियम के अनुसार एक जांच निर्देशक होगा जो संयुक्त सचिव के पद से नीचे का नहीं होगा। यानी कि जो जांच करने वाले व्यक्ति हो वह संयुक्त सचिव जो मतलब कि सबसे हाई रैंक होता है उससे के नीचे का नहीं होना चाहिए। इसकी नियुक्ति सरकार द्वारा की जाएगी। लोकपाल द्वारा भेजी गई शिकायतों के प्रारंभिक जांच करने का अधिकार केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी को दिया गया है। यानी लोकपाल द्वारा जो भी शिकायत भेजी जाएगी उसकी प्रारंभिक जांच जो होगी वो सीवीसी करेगा। हालांकि 2019 में लोकपाल तो अस्तित्व में आ गया, लेकिन जांच निर्देशन अभी तक नियुक्त नहीं किए गए थे। मतलब कि 2019 में लोकपाल के अस्तित्व तो आ गया था, लेकिन इसके जो जांच करने वाले लोग थे वो अभी तक नियुक्त नहीं किए गए थे। अब ये लोकायुक्त के बारे में देखते हैं। संघ के संघ के लोकपाल के समान ही राज्य में लोकायुक्त की नियुक्ति होगी। कुछ राज्यों ने पहले ही लोकायुक्त का गठन किया है। उदाहरण के लिए उन्नीस सौ इकहत्तर में महाराष्ट्र और उन्नीस सौ निन्यानवे में केरल। उनका अधिकार क्षेत्र मुख्यमंत्री, मंत्री, विधायक, सभी सरकारी कर्मचारी और कुछ निजी संस्थान, धार्मिक स्थल पर होता है। मतलब कि उनका जो आप देखेंगे मंत्री, मुख्यमंत्री, उसके जो मुख्यमंत्री रहेंगे या जो भी सरकारी कर्मचारी होंगे उनकी वो जांच कर सकता है लोकायुक्त। जो आप देखेंगे कि उन्नीस सौ इकहत्तर में महाराष्ट्र ने किया था और उन्नीस सौ निन्यानवे में केरल ने इसकी पहले ही स्थापना कर दी थी। अब लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 के बारे में देखते हैं। याद होगा ये वही वक्त था जब अन्ना हजारे और अरविंद केजरीवाल लोग बहुत बैठ के धरना प्रदर्शन कर रहे थे, तब लोकपाल के बारे में बात चल रही होगी। ये तभी की बात है। चूंकि इस अधिनियम को बने अब 10 साल हो गया है तो प्रश्न बनने की संभावनाएं उठती हैं, क्योंकि 5 साल, 10 साल, फिर 25 साल, 50 साल ऐसा कुछ होता है, तब प्रश्न पूछने की संभावनाएं बन जाती हैं। अब विशेषताएं देखते हैं और विवरण देखते हैं। संरचना देख लेते क्या है। लोकपाल के तहत इसमें एक अध्यक्ष और अधिकतम 8 सदस्य शामिल होंगे। ये आगे प्रश्न है कि संरचना क्या होगी, एक अध्यक्ष होंगे और अधिकतम 8 सदस्य शामिल होंगे। इनमें से पचास पचास प्रतिशत न्यायिक सदस्य होंगे और 50 प्रतिशत आप देखेंगे अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक एवं महिलाएं भी होंगी। कार्यकाल क्या होगा इनका? अब कार्यकाल देखते हैं। अध्यक्ष और सदस्य को 5 वर्ष की अवधि या 70 वर्ष की आयु प्राप्त करने जो भी पहले हो के लिए नियुक्त किया जा सकता है। चयन समिति कैसे बनेगी? अध्यक्ष और सदस्यों के लिए एक चयन चयन समिति की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाएगा। चयन समिति में प्रधानमंत्री, लोकसभा के अध्यक्ष, विपक्ष के नेता, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनमें से नामित कोई व्यक्ति और प्रतिष्ठित न्यायविद समिति के समिति के अन्य सदस्यों की सिफारिश के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा नामित शामिल होंगे।
2013 में लोकपाल अधिनियम के अनुसार कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग को उनके उम्मीदवारों की सूची तैयार करनी होगी जो लोकपाल के अध्यक्ष और सदस्य बनने के इच्छुक हैं। अब है संपत्ति की जब्ती कैसे होगी। भ्रष्टाचार के, के माध्यम से अर्जित संपत्ति की जब्ती की जाएगी, भले ही इससे संबंधित मुकदमा लंबित हो। पूछताछ व जांच के लिए समय क्या होगा? सीबीआई सीबीआई द्वारा पूछताछ पूरी, पूरी करने के लिए 60 दिन और पूरी जांच के लिए 6 महीने का समय निर्धारित किया गया है। सीबीआई के लिखित अनुरोध, अनुरोध पर आप देखेंगे लोकपाल द्वारा 6 महीने के लिए अवधि को बढ़ाया जा सकता है। अब देखेंगे सीबीआई से संबंधित शक्तियां क्या क्या हैं। लोकपाल को इस अधिनियम के तहत उनके द्वारा जांच की निर्देश दिए गए मामले पर सीबीआई जो है जो जांच करेगी और सीबीआई को शक्ति प्राप्त होगी। उसके बाद देखेंगे सीबीआई के अधिकारी के हस्तांतरण के लिए लोकपाल की मंजूरी की आवश्यकता होगी। अगर मान लीजिए कोई अधिकारी सीबीआई अधिकारी जांच कर रहा है और मान लीजिए कोई प्रधानमंत्री या ऐसे मंत्री के ऊपर कर रहा है जो बहुत ही पहुंच वाला है, तो कैसे में हो सकता है सीबीआई जो इंस्पेक्टर चेक कर रहा हो उसका ट्रांसफर हो जाए। तो उसके ट्रांसफर को रोकने के लिए क्या किया गया है कि लोकपाल की जब तक अनुमति नहीं होगी तो उनका ट्रांसफर नहीं होगा। और पद से हटाना, लोकपाल के सदस्यों और अध्यक्ष को सुप्रीम कोर्ट की जांच के बाद राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। इसके लिए संसद में कम से कम सौ, सौ सदस्य सांसदों द्वारा याचिका हस्ताक्षर की जानी चाहिए। लोकपाल का क्षेत्राधिकार देखते हैं, यह प्रधानमंत्री, मंत्री, सांसदों, ग्रुप ए, बी, सी और डी अधिकारी तथा केंद्र सरकार के अधिकारियों तक विस्तृत है। मतलब कि जो लोकपाल का अधिकार क्षेत्र क्या है कि वह भारत के प्रधानमंत्री, मंत्री, सांसदों, ग्रुप ए की जो सेवाएं जैसे I S, P C S, C सब ग्रुप बी की सेवाएं, सी, डी यानी अधिक जो कर्मचारी किसी की भी जांच कर सकती है। कोई भी संस्था या ट्रस्ट इस निकाय जो 10 लाख से अधिक का विदेशी योगदान प्राप्त करती है, मतलब कि ऐसी संस्थाएं जो विदेशी योगदान प्राप्त कर रही हैं उनका भी जांच कर सकती है, लेकिन उसकी जो विदेश से आय प्राप्त हो रही है वो 10 लाख से अधिक की होनी चाहिए। अब परिसीमन आयोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इस बार चुनाव है, परिसीमन की बहुत बातें हो रही थी, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और टॉपिक है, इसको अच्छे से देखा जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को नए सिरे से परिसीमन आयोग गठित करने को कहा है। कोर्ट ने देश में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के रूप में निर्देशित समुदायों का संविधान के अनुसार उचित प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करने के लिए एक नए परिसीमन आयोग का गठन करने को कहा है। अब परिसीमन आयोग के बारे में देख लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद बयासी के तहत संसद परिसीमन अधिनियम पारित कर सकती है, यानी कि जो परिसीमन आयोग है कैसा है, एक संवैधानिक निकाय है, आपको पता होना चाहिए। आर्टिकल 82 में साफ साफ लिखा है।
यह आयोग प्रत्येक जनगणना के बाद लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित क्षेत्र संख्या एवं सीमाओं के फिर से समायोजन के लिए उत्तरदायित्व है। मतलब कि जितनी कोई मान लीजिए कोई विधानसभा क्षेत्र वहाँ की जनसंख्या बढ़ गई तो सीटों को कैसे डिवाइड करना है, ये सब जो होता है ये परिसीमन आयोग करता है और यह प्रत्येक जनगणना के बाद की जाती है। अभी इस जो 2011 की तो जनगणना हुई तो परिसीमन के बाद, हाँ, लेकिन अभी 2021 में जो जनगणना होनी थी वो डिले होते चली आ रही है और वो हो नहीं रही है। परिसीमन आयोग के निर्णय अंतिम माने जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं इसको रेड कलर से फिर से हाईलाइट करूँ कि परिसीमन आयोग का जो निर्णय होगा वो अंतिम होगा और इसे और इन्हें किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। भाई देखिए, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संविधान में शुरू से लिखा गया है तो कुछ सोच समझ के लिखा गया होगा, इसलिए ऐसा याद करिएगा कि इसके निर्णय जो होता है अंतिम होते हैं। इसके लिए आप किसी भी न्यायालय में जाके इसके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते हैं। इसके आदेशों की प्रतियां लोकसभा और संबंधित राज्य विधानसभा के समक्ष रखी जाती है, हालांकि वे इन आदेशों में कोई संशोधन नहीं कर सकती है। मतलब कि जो वहाँ संसद है और विधानसभा है वो जो है आप देखेंगे संशोधन नहीं कर सकती है। आयोग की संरचना में क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट का एक न्यायाधीश वर्तमान या सेवानिवृत्त अध्यक्ष के रूप में कार्य करेगा। भारत का मुख्य निर्वाचन आयुक्त या उसके द्वारा नामित निर्वाचन आयोग के सदस्य, संबंधित राज्य का निर्वाचन आयुक्त। यानी कि देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे, चाहे वो रिटायर्ड हो या वर्तमान में कार्य कर रहे हो तो एक वो हो जाएंगे। फिर निर्वाचन आयोग यानी जो निर्वाचन आयोग 324 में लिखा गया है उसका अध्यक्ष होंगे या उनके द्वारा नामित कोई व्यक्ति होगा। और संबंधित राज्य का जो निर्वाचन आयोग है, जो आप देखेंगे कि तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से जो पंचायत और नगर पालिकाओं के चुनाव संबंधित है वो लोग इसमें होंगे। अब देखते हैं भारत में परिसीमन आयोग का कार्य क्या क्या है। स्वतंत्रता के बाद चार बार यानी उन्नीस सौ बावन, तिरसठ, तिहत्तर और दो सन 2000 में। देखिए बावन, तिरसठ और तिहत्तर ये काल देखेंगे तो ये कांग्रेस का काल था। हाँ, और तब इतना उथल पुथल नहीं होती थी। हाँ, तो यहाँ आप तीन बार देखेंगे, उसके बाद सीधा सन 2002 में देखेंगे परिसीमन का गठन। याद रखिएगा अब तक परिसीमन चार बार हुआ है, प्रश्न हो जाएगा अब तक परिसीमन तीन बार हुआ, पांच बार हुआ, लेकिन नहीं, अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा अब तक परिसीमन केवल चार बार हुआ है, बानवे, बासठ, तिहत्तर और सन 2002।
अब 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन के ज़रिए सन 2000 के बाद की पहली जनगणना प्रकाशित होने तक परिसीमन के कार्य पर रोक लगा दी गई थी। यानी बयालीसवां संविधान संशोधन जो लाया गया था 1976 में, उसमें क्या बोला गया था? इस सन 2000 तक की जनगणना जब तक नहीं हो जाती है, तब तक लगातार जो तिहत्तर के बाद जो जनगणना हुई थी तिरासी यानी इक्यासी में, फिर इक्यानवे में तो इन तीन चार साल को ड्रॉप करके सीधा बोला गया सन 2000 की जनगणना जब तक नहीं हो जाएगी तब तक परिसीमन नहीं होगा। फिर सन 2000 की जब जनगणना हो गई 2002 में परिसीमन हुआ। फिर चौरासीवें संविधान संशोधन 2001 ने परिसीमन आयोग पर रोक लगा के 25 साल के लिए और बढ़ा दिया गया। इसलिए अब 2026 में यानी 2026 की पहली जनगणना के आंकड़े के आधार पर परिसीमन का कार्य होगा। देखिए, इसी परिसीमन से जुड़ा हुआ आपका नारी शक्ति वंदना अधिनियम, इसी परिसीमन से जुड़ा हुआ है, आप देखेंगे लोकसभा में सीटें बढ़ने वाली हैं। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जब नए संसद का उद्घाटन किया था तो उसमें तर्क यही दिया गया था कि जब नया परिसीमन होगा, देश की जनसंख्या बढ़ी तो ज़ाहिर सी बात है राज्यों में सभी का प्रतिनिधित्व तो बढ़ेगा, सीटें बढ़ेंगी तो बैठने की जगह नहीं मिलेगी, तो उसके लिए परिसीमन जो था करना था। और जब ज़्यादा सांसद हो जाएँगे उनको बैठाने के लिए जगह नहीं होगी तो उनको एक नए संसद भवन की ज़रूरत थी। लेकिन ये भी ध्यान था कि सन 2001 में चौरासीवां संविधान संशोधन के माध्यम से ये बोला गया कि परिसीमन 25 साल के लिए टाल दिया जा रहा है, मतलब आगे बढ़ा दिया जा रहा है। अब 2026 की पहली जनगणना, अब 2026 की पहली जनगणना जब तक 2026 आने वाला है अभी तीन साल में, लेकिन अब तक उनकी जनगणना हुई नहीं है, तो मान लीजिए इकतीस की जनगणना होती तो उसके बाद परिसीमन बनाया जाएगा। या हो सकता है अभी 24 में चुनाव जीतने के बाद वो जनगणना करा ही दें तो 26 में परिसीमन फिर से बन जाएगा। ये सारी बातें हैं। अब देखेंगे उसके आगे प्रवर्तन निदेशालय, डायरेक्टर ऑफ इन्फोर्समेंट के बारे में हम देखने जा रहे हैं। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने प्रवर्तन निदेशालय के निर्देशक के कार्यकाल के लिए किए गए विस्तार, तीसरे सेवा विस्तार को अवैध घोषित कर दिया है। यानी कि जो प्रवर्तन प्रवर्तन निदेशालय के दो अध्यक्ष थे उनका तीसरी बार सेवा विस्तार किया गया, तो जो तीसरी बार वाला सेवा विस्तार था वह सुप्रीम कोर्ट ने उसको अवैध घोषित कर दिया है। आप इनका नाम बहुत इस समय चर्चा में चल रहा है, ईडी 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 ईडी, तो इनका जो कार्यकाल बढ़ रहा है तो इसीलिए इस पर रोक लगाई गई है। ईडी की शक्तियाँ क्या है? प्रवर्तन निदेशालय की शक्तियाँ क्या हैं? परिसंपत्तियों को जब्त करने की शक्ति, मतलब आपके पास जो संपत्ति उसको जब्त करने की है। सम्मन जारी करने की शक्ति, अभी आपको पता होगा कि ईडी केजरीवाल को लगातार सम्मन जारी कर रही है। ईडी को अन्वेषण, निरीक्षण, साक्ष्य जुटाने, सम्मन जारी करने, जांच करने, आदेश जारी करने आदि के लिए के संबंध में एक सिविल न्यायालय के समान शक्ति प्राप्त है। यानी सम्मन कौन जारी करता है? सम्मन जारी करता है न्यायालय, लेकिन ईडी को न्यायालय के, के समक्ष ही, यानी दीवानी सिविल न्यायालय जो होता है, दीवानी न्यायालय, उसका, उसके समान की शक्तियां प्राप्त हैं। अब है गिरफ्तार करने की शक्ति भी है। ईडी धन शोधन निवारक अधिनियम हाँ 2002 और फेमा 1999 के उल्लंघन की जांच करने के लिए एक नोडल एजेंसी है। यह इन मामलों, यह इन मामलों, एक मिनट रुकिएगा, हाँ, यह इन मामलों में पुलिस औपचारिक एफआईआर दर्ज किए बिना भी जांच की गिरफ्तारी कर सकती है। मतलब कि अगर आपको किसी की गिरफ्तारी करनी रहती है तो पहले आप एफआईआर दर्ज करते हैं, लेकिन ईडी के पास इतनी शक्ति है कि वो बिना एफआईआर दर्ज किए भी आपको जांच या गिरफ्तार कर सकती है। अब है रिकॉर्ड किए गए साक्ष्य की स्वीकार्यता। वर्ष 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया था कि ईडी अधिकारियों द्वारा, ईडी अधिकारियों द्वारा दर्ज किए गए बयानों को न्यायालय के साक्ष्य के रूप में स्वीकार किया जाएगा। मतलब कि इनके जो बयान लेंगे इसको न्यायालय में स्वीकार किया जाएगा। अब है जुर्माने, अर्थदंड व अर्थदंड का बकाया राशि की वसूली। प्रवर्तन निदेशालय फेमा के तहत संबंधित व्यक्ति के जुर्माने, अर्थदंड व अर्थदंड की बकाया राशि की वसूली के लिए आवश्यक कदम उठा सकता है। अब थोड़ा ईडी के बारे में देख लेते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे में, सॉरी बावन में, में हुई थी और यह वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अधीन कार्य करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लिख देगा गृह मंत्रालय के लोग कहें समझेंगे अच्छा ठीक है, देश की सुरक्षा, ये खतरा, मतलब कि ये है गिरफ्तारी संबंधित है, तो जाहिर सी बात है लोग समझेंगे गृह मंत्रालय से नहीं, ये वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अंतर्गत काम करता है। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म लाइन है, इसको ध्यान रखिएगा। ईडी चर्चा में है, पूछा जाएगा जरूर। अब देखेंगे संरचना। ईडी डायरेक्टर इसका मुख्य प्रमुख होता है, जिसे सीवीसी अधिनियम 2003 की धारा 25 के प्रवर्तन प्रावधानों के अनुरूप नियुक्त किया जाता है। कार्यकाल क्या होता है? दो वर्ष का कार्यकाल होता है और लेकिन तीन वार्षिक विस्तार दिया जा सकता है। दो वर्ष का कार्यकाल लेकिन तीन वार्षिक, यानी दो के बाद तीन और, मतलब दो साल का है तो तीन साल और बढ़ा देंगे, पांच साल का टोटल हो जाएगा। सौंपे गए कार्य क्या होंगे? या निम्नलिखित कानूनों के कुछ प्रावधानों को लागू करने के लिए उत्तरदायी है, जैसे कि विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम फेमा 1999 में जो विदेश से मुद्राएं आती हैं उनको रेगुलेट करने की शक्ति इसको प्राप्त है। दूसरा है धन शोधन निवारण अधिनियम जो है आप जो मनी लॉन्ड्रिंग के काम होते हैं उनसे संबंधित। फिर भगौड़ा आर्थिक आपराधिक अधिनियम, जो लोग पैसा लेकर भाग जाते हैं, ये 2018 का है। और है फिर उसके बाद विदेशी मुद्रा संरक्षण और तस्करी निवारक अधिनियम जो 1974 का, ये इसके अंतर्गत इसके कार्य सौंपे जाते हैं। अब आप जो ये देख रहे हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया है, एक मिनट रुकिएगा। तो ये देख रहे हैं ना, आएगा फेमा कब का है, ऐसे ये चार लिख देगा इधर और चार इस तरफ, क्योंकि ये ईडी से जुड़े हुए कार्य हैं। हो सकता है डायरेक्ट ईडी को ना पूछ के वो पूछ ले कि इस ईडी को जो शक्तियां जो कार्य सौंपे गए हैं वो किस किस अधिनियम में आएंगे। तो विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे का, धन शोधन अधिनियम सन 2002 का, फिर भगौड़ा आर्थिक आपराधिक अधिनियम 2018 में आपको पता था माल्या वालिया जब भाग गए थे नीरव मोदी थे तब ये लाया गया था। फिर विदेशी मुद्रा संरक्षण और तस्करी निवारक अधिनियम कब लाया गया था, 1974 में लाया गया था। तो ये चारों पूछ सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है, तो ये चारों इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान रखिएगा। अब है केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई, जो इस समय ईडी और सीबीआई तो केंद्र सरकार के हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने तो बंद तोता का पिंजरा कुछ ऐसे शब्द यूज कर लिए थे सीबीआई के लिए, तो ये चर्चा में हमेशा बना रहता है। ये देख लेते हैं, तमिलनाडु सरकार ने राज्य के मामले की जांच के लिए सीबीआई को दी गई सामान्य सहमति को वापस ले ली है। देखिए, अगर किसी राज्य में सीबीआई को जांच करना है तो हर राज्य जो है सीबीआई के साथ कुछ ना कुछ समझौता की रहती है या ऐसा निर्देश दी रहती है, हाँ, कि जिसके तहत वो जांच कर सकती हैं। लेकिन अगर राज्य सरकार चाहे तो जांच वापस से, पश्चिम बंगाल ने सीबीआई जांच वापस ले ली, सामान्य जो सहमति थी वो वापस ले ली है, अब तमिलनाडु ने ले ली है। अब आगे देखते हैं सीबीआई किस तरह के मामले की जांच करती है। भ्रष्टाचार विरोधी मामले, ऐसे मामले आमतौर पर लोक अधिकारियों, केंद्र सरकार के कर्मचारियों के विरुद्ध पंजीकृत होते हैं। नहीं, लोक अधिकारी जो होते हैं आपके वो और केंद्र सरकार के जो कर्मचारी उनके तहत होती है। और जब राज्य सरकार के कर्मचारियों की बात आएगी तो उसके अंदर सीआईडी आ जाएगी। भ्रष्टाचार निवारक अधिनियम 1988 के तहत अपराध के लिए जांच से संबंधित सीबीआई के कामकाज की देखरेख के लिए हाँ, केंद्रीय सतर्कता आयोग के पास है। विशेष, विशेष अपराध के तौर पे क्या देखेंगे, राज्य सरकारों के अनुरोध पर या सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के आदेश पर भारतीय दंड संहिता के लिए के तहत गंभीर और संगठित अपराध के लिए जांच कर सकती है। यानी कि अगर आप राज्य में जांच करना है तो या सुप्रीम कोर्ट को या आदेश दे दे या हाई कोर्ट उस राज्य का दे दे, और साथ ही साथ ये जो है आपको भारतीय दंड संहिता में गंभीर अपराध में आ जाते हैं तो जांच होती है।
अब देखेंगे आर्थिक अपराध के रूप में वित्तीय कदाचार, बैंक धोखेधड़ी, धन शोधन यानी मनी लॉन्ड्रिंग, काले धन आदि से संबंधित अपराध हैं। हालाँकि सीबीआई आमतौर पर धन शोधन के मामले को ईडी को हस्तांतरित कर देती है। यानी कि जब आर्थिक क्षेत्र से कोई मामला आएगा तो क्या होता है, वो सीबीआई जो रहती है वो जाँच सौंप देती है, ईडी को सौंप देती है। स्वतः संज्ञान के आधार पर सीबीआई केवल केंद्र शासित प्रदेशों में अपराध की स्वतः संज्ञान की जाँच कर सकती है। ये आ गया, स्वतः संज्ञान की केवल केंद्र शासित प्रदेशों में ही कर सकती है केवल। उसके बाद देखेंगे केंद्र सरकार संबंधित राज्य की सहमति के बाद ही सीबीआई को राज्य के किसी अपराध की जाँच के लिए अधिकृत कर सकती है। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट सीबीआई को राज्य की सहमति के बिना देश के किसी भी आ, किसी भी किसी भी अपराध की जाँच करने का निर्देश दे सकते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट बोलेगी या हाई कोर्ट बोलेगी तो अगर राज्य सहमत नहीं भी है तब भी उनको जाँच करानी पड़ेगी। अब देखते हैं सामान्य सहमति के बारे में, जो तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों ने सामान्य सहमति ले ली उसके बारे में देखते हैं क्या है। दिल्ली विशेष पुल पुलिस स्थापना अधिनियम 1946, ये याद रखिएगा सीबीआई जो है हमारा वो आज़ादी से पहले का है। धारा छः के तहत सीबीआई को किसी राज्य में पांच किसी राज्य में जाँच के लिए संबंधित राज्य सरकार से पूर्व अनुमति लेनी पड़ेगी। राज्य सरकार द्वारा सीबीआई को दी गई सहमति सामान्य या केस विशिष्ट हो सकती है। सामान्य सहमति वास्तव में स्वतः सहमति होती है। हालाँकि कुछ राज्यों ने सीबीआई को सामान्य सहमति वापस ले ली है। इसमें पश्चिम बंगाल, मिजोरम, पंजाब जैसे राज्य शामिल हैं। देखिएगा ये राज्य वही होंगे जहाँ पर मोदी जी की सरकार नहीं होगी, या तो कह सकते हैं जो केंद्र की सरकार के विपरीत सरकार होती है तो वहाँ ये अक्सर देखने को मिलेगा आपको। उसके बाद देखते हैं क्या है, सामान्य सहमति से जुड़े अपवाद। सुप्रीम कोर्ट व हाई कोर्ट राज्य की सहमति के बिना भी सीबीआई को देश में किसी भी अपराध के लिए जाँच का आदेश दे सकती है। उन मामलों में जहाँ कोई व्यक्ति रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ पकड़ा गया हो, वह जाँच के लिए सामान्य सहमति संबंधित प्रावधान लागू नहीं होते हैं। मतलब रंगे हाथ रिश्वत लेते पकड़ लिए तब तो फिर लागू नहीं होगा सामान्य सहमति वाला। ऊपर सीबीआई के बारे में और कुछ दिया तो वो भी देख लेते हैं क्या क्या है। विशिष्ट सहमति, सामान्य सहमति तो हमने पढ़ ली, अब है विशिष्ट सहमति के बारे में। विशिष्ट सहमति के मामले में सीबीआई को हर मामले की जाँच आरंभ करने से पहले राज्य सरकार को आवेदन करना रहता है। जब कोई विशिष्ट मामला रहता है उसके लिए पहले सीबीआई क्या करेगी, राज्य सरकार को आवेदन करेगी। उसके बाद यदि विशिष्ट सहमति नहीं दी जाती है तो सीबीआई अधिकारी के पास संबंधित राज्य में प्रवेश करने पर पुलिस की शक्ति, पुलिस की शक्ति प्राप्त नहीं होती है। सामान्य सहमति को वापस लेने से उन मामलों पर कोई प्रावधान, कोई प्रभाव नहीं पड़ता है जिनकी जांच पहले से ही चल रही है। अगर पहले से कोई जांच चल रही है और आपने वापस लिया तब कोई नहीं, आपको जब वापस लेंगे उसके बाद कोई मामला चलेगा तब वो जो है आप वहाँ जांच नहीं कर सकते। लेकिन पहले से कोई मामला चल रहा है और बीच में आपने वापस ले लिया तो ये गलत है, यहाँ पर शक्ति सीबीआई की ओर बढ़ जाती है। अब आगे से क्या लिखते हैं, central bureau of intelli investigation यानी सीबीआई के बारे में देखते हैं क्या है ये जांच एजेंसी। देखिए खुफिया मैन बना है ना। अब स्थापना देखिए, इसकी स्थापना उन्नीस में हुई थी तथा यह कार्मिक पेंशन और लोक शिकायत मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ये किसके अधीन काम करता है? यह कार्मिक और लोक और पेंशन निवारण मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। इसकी एक्चुअल स्थापना उन्नीस में हुई थी, लेकिन यह शक्ति जो प्राप्त करता है वो 1946 से प्राप्त करता है। यह दिल्ली विशेष पुलिस, पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 द्वारा शासित होता है। इसकी स्थापना की सिफारिश भ्रष्टाचार के रोकथाम संथानन समिति उन्नीस सौ बासठ से चौसठ के दौर हुई थी। यानी कि संथानन समिति किससे संबंधित है? संथानन समिति में देखेंगे तो आप ये सीबीआई से संबंधित है, इसलिए मैं इसको यहाँ येलो कलर से मार्क कर रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। अब उससे आगे देखते हैं क्या है, संरचना क्या है। सीबीआई का डायरेक्टर इसका प्रमुख होता है। सीबीआई के डायरेक्टर की नियुक्ति प्रधानमंत्री, लोकसभा के विपक्ष के दल के नेता और सीजीआई से मिलकर तीन सदस्यीय समिति द्वारा की जाती है। अब कार्यकाल देखते क्या है, दो वर्ष का कार्यकाल, लेकिन तीन वर्ष का विस्तार किया जा सकता है, टोटल पांच वर्ष हो सकते हैं। अब देखेंगे कार्य क्या है। गहन जांच और अभियोजन के जरिए सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार से निपटना तथा आर्थिक तथा हिंसा अपराध पर अंकुश लगाना, साइबर एवं एडवांस प्रौद्योगिकी से संबंधित अपराधों की रोकथाम से सहयोग करना, केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी और लोकपाल को सहायता प्रदान करना है, या भारत में नोडल पुलिस एजेंसी जो इंटरपोल के सदस्य देशों की ओर से जांच का जांच का समन्वय करता है। अब राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी एनसीसी, हर कोई जब इलेवेंथ ट्वेल्थ में होता है, हाई स्कूल में होता है तो एनसीसी ज़रूर करता है, आपको पता है, उसी के बारे में इसमें उल्लेख है। लेकिन एक मिनट रुक जाइएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी एनसीसी विश्व का सबसे बड़ा वर्दी धारक संगठन है। ये तो इंपॉर्टेंट लाइन आ गई कि एनसीसी क्या है, विश्व का सबसे बड़ा वर्दी धारक युवा संगठन है। 2023 में इस संगठन की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। ये देखिए, पचहत्तरवा वर्ष आ गया, पचास वर्ष आ गया, पच्चीस वर्ष आ गया, तीस वर्ष आ गया, इस तरह के नंबर जब कुछ किसी संस्था के लिए होते हैं तो अपने आप में इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। तो यह विश्व का सबसे बड़ा वर्दीधारक युवा संगठन है। साथ ही 2023 में इसकी पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। अब एनसीसी के बारे में देख लेते हैं। एनसीसी का गठन 1948 में राष्ट्रीय कैडेट कोर अधिनियम 1948 संसद का अधिनियम क्रमांक तीस, इकतीस इकतीस के तहत किया गया है। इससे पहले पंडित एच एन कुंजरू की अध्यक्षता वाली समिति ने राष्ट्रीय स्तर पर स्कूलों और कॉलेजों के लिए कैडेट संगठन स्थापित करने की सिफारिश की थी। ये देखिए इंपॉर्टेंट है कि किसकी सिफारिश है, ये पंडित एच एन कुंजरू की अध्यक्षता में ये जो एक सिफारिश की गई थी। अब एनसीसी का उद्देश्य क्या है? जीवन के सभी क्षेत्रों में नेतृत्व प्रदान करने और राष्ट्रीय सेव, सेव, सेवा के लिए हमेशा उपलब्ध रहने के लिए संगठित, प्रशिक्षित व उत्साहित युवाओं का संगठन तैयार करना है। यह एक त्रिसे यह एक त्रिसेवी संगठन है जिसमें थल, नौसेना और एयर विंग्स तीनों शामिल होती हैं। याद रखना इसमें तीनों जो फौजों को शामिल किया जाता है, मतलब तीनों फौजें एनसीसी के रूप में बनाई जाती हैं। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में है। एनसीसी के निर्देशालय क्या है? राष्ट्रीय स्तर पर एनसीसी को सत्रह निर्देशालयों में विभाजित किया गया है। ये निर्देशालय एक राज्य या राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों के समूह को कवर करती है। एनसीसी के कार्यक्रम की प्रकृति क्या होती है? ये कैसी होती है? ये स्वैच्छिक होती है, मतलब कि जरूरी नहीं है कि आप एनसीसी करिए। और वास्तविकता में बताऊं तो मैंने एनसीसी नहीं किया था, मैंने अपने स्कूल के दिनों में एनसीसी नहीं किया था। हाँ, मेरे माँ भाई ने लिया था, मामा के लड़के ने लिया, सबने किया था, मेरे सिस्टर ने किया था, लेकिन मैंने एनसीसी नहीं किया था। अब देखेंगे, छात्रों पर सक्रिय सैन्य सेवा के लिए कोई दायित्व नहीं होता है। एनसीसी की अवधि के आधार पर छात्रों को तीन प्रकार के प्रमाण पत्र दिए जाते हैं। एनसीसी बनाम राष्ट्रीय सेवा योजना एनएसएस। देखिए, हमने जो किया था वो एनएसएस किया था, हाँ, और जो मेरे जो मामा लड़के लोग थे या दीदी थी हमारी, वो एनसीसी की थी और मैं एनएसएस किया था, वो भी एक साल किया था, दो साल या तीन साल इसको करना रहता था, अभी पढ़ेंगे आगे पता चलेगा। तो मैं एक ही साल किया था, फिर मैंने उसके बाद छोड़ दिया था।
मानदंड क्या रहते हैं? ये एनसीसी का रहता है और ये एनएसएस का होता है, जो आप देखेंगे राष्ट्रीय सेवा योजना के तहत ये चलता है। उसके बाद मंत्रालय, ये जो एनसीसी होती है वो रक्षा मंत्रालय के अंदर आते हैं और युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के अंतर्गत एनएस एनएसएस आता है। ये देखिए, अगर प्रश्न बनना होगा तो ये सब प्रश्न की लाइन है, कोई इतना डीप में पढ़ता नहीं, मुझे भी नहीं पता था, मैं भी अभी पढ़ रहा हूँ, इतना डीप में कभी नहीं, और क्वेश्चन इसी से बन जाता है कि अगर पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जा रही है तो जाहिर सी बात है चर्चा का विषय हो जा रहा है, और चर्चा का विषय हो जा रहा है तो पूछ लेगा कि एनसीसी किसके अंतर्गत आती है, अच्छे अच्छे नहीं बता पाएंगे किसके अंतर्गत आती है, सबको लगेगा अरे यार सब तो प्रदेश का काम है, लेकिन नहीं, ये आती है रक्षा मंत्रालय। और एनएसएस आ जाएगा कि राष्ट्रीय सेवा योजना वो किसके अंतर्गत आती है, वो युवा खेल, युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के अंदर आती है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1948 में हुई थी। और इसकी स्थापना एनएसएस की कब हुई थी? 1969 में। इसी वर्ष को इसरो की स्थापना हुई थी, आपको पता है। हाँ, अब लक्ष्य क्या है? राष्ट्र की सेवा और सैन्य करियर के लिए सुनिश्चित व निस्वार्थ युवा नेतृत्व को बढ़ावा देना। इसका लक्ष्य क्या है? सामुदायिक सेवा के माध्यम से विद्यार्थियों के व्यक्तित्व का विकास करना। गठन देख लेते कब का है। इसे राष्ट्रीय कैडेट कोर अधिनियम 1948 संसद का अधिनियम क्रम जो 31 के तहत गठित किया गया है। यह एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है। वर्दी एनएसएस सो एनसीसी कैडेट्स के लिए वर्दी अनिवार्य होती है। एनएसएस के लिए स्वयं सेवकों के लिए कोई वर्दी निर्धारित नहीं है। कौन शामिल हो सकता है? जूनियर डिवीजन विंग्स स्कूल के छात्र तेरह वर्ष या उससे अधिक की आयु के, और सीनियर डिवीजन में देखेंगे विंग्स कॉलेज की ग्यारहवीं और बारहवीं की कक्षा के छात्र शामिल होते हैं, लेकिन इसमें आप बीए में भी शामिल हो सकते हैं, ऐसी है। अब इसमें क्या ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्र होंगे और तकनीकी संस्थाओं के छात्र देश के कॉलेज और विश्वविद्यालय स्तर पर स्नातक व परास्नातक स्तर पर भी होते हैं। अब कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियां देख लेते हैं। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जो है उसके बारे में देख लेते हैं। रवनीत कौर सीसीआई यानी कि competition competition communications of India के अध्यक्ष के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला है। ये देखिए, रवनीत कौर जो है सीसीआई की अध्यक्ष बनी है और यह पहली महिला बनी है जो कि सीसीआई की अध्यक्ष बनी है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की अध्यक्ष कौन बनी है? रवनीत कौर बनी है। हो सकता है डायरेक्ट ही क्वेश्चन आ जाए आपके प्रश्न में कि रवनीत कौर अभी किस, या तो रवनीत ऐसा नहीं पूछेगा, पूछेगा कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की नई अध्यक्ष कौन नियुक्त हुई है, तो उनका नाम रवनीत कौर है और यह इस पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग देख लेते कैसा है, सांविधिक निकाय है, ये कोई संवैधानिक निकाय नहीं है, ये सांविधिक निकाय है।
हाँ, स्टैट्यूटरी बॉडी है ये, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। उत्पत्ति क्या देख लेते हैं क्या है। केंद्र सरकार ने प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2000 सन 2002 के तहत 2003 में सीसीआई की स्थापना की। मंत्रालय क्या है? सीसीआई कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय का एक समृद्ध कार्यक्रम है। संरचना कैसी है? सीसीआई में केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त एक अध्यक्ष और छह सदस्य होते हैं, यानी टोटल सात लोग होते हैं। जो अभी एक सदस्य नियुक्त की गई उनका नाम रवनीत कौर है और यह पहली महिला अध्यक्ष बनी है सीसीआई की। कार्य क्या होता है? प्रतिस्पर्धा पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाली प्रथाओं को समाप्त करना, प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना और उसे बनाए रखना, उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करना तथा भारत के बाजारों में व्यापार करने की स्वतंत्रता सुनिश्चित, मतलब सभी लोग अच्छे से व्यापार कर पा रहे हैं, प्रतिस्पर्धा है, ऐसा तो नहीं है कोई एक मोनोपोली स्थापित हो रही है। इस तरह के कार्यक्रम को रोकने का काम है और साथ ही उपभोक्ताओं का हित भी संरक्षित है, इसके बारे में भी इसमें बताया गया है। देखते कितना है, ज़्यादा नहीं है, दो पेज है, अभी जल्दी से खत्म हो जाएगा, परेशान नहीं होइए। अब है राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थाओं और वैश्विक गठबंधन जो है उनके बारे में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्थाओं की अंतरराष्ट्रीय समन्वय समिति के रूप में किया गया था। इसका उद्देश्य मानवाधिकार का प्रचार प्रसार और संरक्षण करना है। महासभा G A N H R I गृहिणी की सर्वोच्च विचार विमर्श करने वाली संस्था है। ब्यूरो के कार्यक्रम समिति का है, सोलह सदस्य इसमें देश शामिल हैं। देखेंगे इसमें अफ्रीका, अमेरिका, एशिया प्रशांत और यूरोप के प्रत्येक चार चार सदस्य। मुख्यालय कहाँ है? ये जिनेवा में है। अब है नियुक्ति संबंधित मंत्रिमंडलीय समिति के बारे में। एसीसी जो है ने स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप यानी एसपीजी जो होती है, जो बड़े बड़े नेता या जो देश के प्रमुख लोग उनकी सुरक्षा करने के लिए नियुक्ति की मंजूरी प्रदान की गई है। और यह प्रधानमंत्री सुरक्षा के लिए जिम्मेदार, जो प्रधानमंत्री जो नहीं आसपास एसपीजी कमांडो रहते हैं, आप देखेंगे ये उनकी बात हो रही है। जब अभी जब प्रधानमंत्री जी मंदिर के उद्घाटन में गए थे तो आपने देखे होंगे तो उनके अगल बगल एक बहुत ही हट्टे कट्टे मुस्टंडे लोग जो रहते हैं वो धोती कुर्ता पहन कर उनके साथ जा रहे थे। वो कोई वो श्रद्धालु नहीं थे, वो एसपीजी कमांडर थे। वो कभी भी एसपीजी कमांडर प्रधानमंत्री को अकेला नहीं छोड़ते हैं। एसीसी के बारे में देख लेते हैं। एसीसी जो है वह केंद्रीय केंद्रीय सचिवालय, सर्वोच्च उद्यम, बैंकों के वित्तीय संस्थानों के सभी उच्च पदों पर नियुक्त से जुड़े होते हैं। एसीसी के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। गृह मंत्री भी एसीसी के एक सदस्य के रूप में नामित होते हैं। इसका तो देखेंगे वित्तीय संस्थाओं अब उसका एक मिनट रुकिए।
अब है पत्र सूचना कार्यालय के बारे में देख लेते हैं। हाल ही में पत्र सूचना कार्यालय ने पीबी पीआईबी की सौवीं वर्षगांठ मनाई गई है। आप लोग पता है यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और रोज आप लोग बिना पी पीआईबी खोले तो कोई का मन ही नहीं मानता है। अगर इंग्लिश मीडियम वाला तो इंग्लिश मीडियम वाला खोलेगा, हिंदी मीडियम वाला हिंदी भाषा में खोलेगा, लेकिन पीआईबी रोज सब लोग खोलते हैं क्योंकि भाई देखना पड़ता है कि क्या इस, क्योंकि जो भी भारत सरकार होती है उसमें कोई भी अपनी विज्ञप्ति या अपनी कुछ भी बताना होता है वो पी पीआईबी के माध्यम से ही बचाती है। पत्र सूचना कार्यालय जो यही सरकार के जो नई नई योजनाएँ या कुछ नए सरकार क्या कर रही है, कित क्या डेटा दी, उसके बारे में ये पीआईबी ही बताती है। ये कैसी संस्था है? ये संस्था एक गैर संवैधानिक संस्था, सांविधिक निकाय है। अब पीआईबी के बारे में देखते हैं। यह प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को सरकार की नीतियों, कार्यक्रम आदि से जुड़ी सूचना उपलब्ध कराने वाली भारत सरकार की नोडल एजेंसी है। उत्पत्ति कैसे हुई? इसे वर्ष 1919 के तत्कालीन ब्रिटिश सरकार के अधीन एक अधीन एक अस्थायी प्रकोष्ठ के रूप में स्थापित किया गया था। वर्ष 1923 में इसके कार्यक्रम को ब्यूरो ऑफ पब्लिक इंटरफेरेंस के रूप में स्थापित स्वीकार कर लिया गया था। इसे 1946 में पीआईबी वर्तमान नाम दिया गया। 1946 में जो उसका नाम पड़ गया था पीआईबी। हाँ, वर्ष 1947 के बाद से सूचना और प्रसारण मंत्रालय का एक विभाग बनकर बना हुआ है। संरचना, इसकी अध्यक्षता प्रधान प्रधान महानिर्देशालय मीडिया और संचार द्वारा की जाती है। उसकी सहायता के लिए एक महानिदेशक और आठ अतिरिक्त महानिदेशक होते हैं। कार्य क्या होता है? यह सरकार और मीडिया के बीच एक इंटरफेरेंस के रूप में कार्य करती है। मीडिया में प्रदर्शित की जा रही प्रदर्शित किए जा रहे लोगों की प्रतिक्रिया पर सरकार को फीडबैक देने का भी काम करती है। अब क्या है? अब है national centre for good governance. Good governance आप देखेंगे कि पेपर सेकंड मेंस और फोर्थ में भी आप गुड गवर्नेंस के बारे में देखेंगे तो वही है national centre national centre for good governance for good governance ने मालदीव के सिविल सेवकों के चौबीसवें बैच को प्रशिक्षण पूरा किया है। अभी आपने देखे होंगे बांग्लादेश से भी आए थे, हाँ बांग्लादेश से भी प्रशिक्षण लेने आए थे। तो आप देखेंगे national centre for good governance के में अब मालदीव से भी 24 लोग को प्रशिक्षण दिया गया है। National centre for good governance जो होता है, उत्पत्ति इसमें कार्मिक, लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के तहत 2014 में स्थापित किया गया था। ये आपके इसी के अंदर आप देखेंगे तो सीबीआई भी आता है।
शाही शासी निकाय क्या है? इसकी अध्यक्षता कैबिनेट सचिव करता है। कार्य क्या है? यह गवर्नेंस नीतियां, सुधारों, क्षमता निर्माण आदि के कार्य करता है। और गुड गवर्नेंस और जो है ये सिविल सेवकों की तकनीकी प्रशिक्षण भी प्रदान करता है। साथ ही गुड गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए पहलों और कार्यक्रम को भी बढ़ावा देता है। अब है राष्ट्रीय हाँ राष्ट्रीय जांच एजेंसी या राष्ट्रीय अन्वेषण अधिनियम एनआईए के बारे में देखते हैं। एनआईए ने लंदन में भारतीय उच्चायोग पर हमले में शामिल लोगों का पता लगाने के लिए अलग अलग स्थानों की तलाशी ली है। एनआईए का गठन 26/11 के हमले के बाद एनआईए अधिनियम 2008 के तहत किया गया है। यह एक संघीय आतंकवादी रोधी एजेंसी है। यह भारत के किसी भी हिस्से में आतंकवादी गतिविधियों व संज्ञे स्वतः संज्ञान ले सकती है। कोई आतंकवादी गतिविधि हो तो खुद ही ये संज्ञेय ले सकती है। एनआईए संशोधन अधिनियम 2019 ने एनआईए को अंतर्राष्ट्रीय संधियों और अन्य देशों के घरेलू कानून के अधीन रहते हुए भारत के बाहर किए गए अनुचित अपराध की जांच करने का अधिकार दिया है। वर्ष 2019 के अधिनियम ने केंद्र को एनआईए द्वारा जांच के लिए सत्र न्यायालय को विशेष अदालत के रूप में नामित करने का अधिकार भी दिया है। अब देखेंगे कैबिनेट सचिव के बारे में देखेंगे, बाकी सब खत्म हो गया। कैबिनेट सचिव के बारे में देख लेते हैं क्या है। कैबिनेट सचिव को एक और साल के लिए सेवा विस्तार दिया गया है। कैबिनेट सचिव के पद के बारे में देख लेते हैं। कैबिनेट सचिव की नियुक्ति मंत्रिमंडल की नियुक्ति द्वारा वरिष्ठ सह योग्यता के आधार पर की जाती है। कैबिनेट सचिव भारत सरकार कार्य आवंटन 1961 और भारत सरकार कार्य संचालन नियम 1961 के प्रशासन की जिम्मेदारी देती है। कैबिनेट सचिव सिविल सेवा बोर्ड का प्रमुख होता है। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आएगा वो आएगा हमारा, एक मिनट, थोड़ा लैपटॉप थोड़ा स्लो हो जाता है। शासन में महत्वपूर्ण पहलुओं को तो कल के वीडियो हम ये देखेंगे, शासन के जो महत्वपूर्ण पहलू हैं उनके बारे में देखेंगे। जैसे मिशन कर्मयोगी, ये सिविल सेवकों के लिए लाया गया था। हाँ, साथ ही साथ इस पर क्या क्या प्रावधान और नए आए हैं ये देखेंगे। फिर सूचना का अधिकार, आरटीआई में भी नया संशोधन हुआ है, आरटीआई के द्वारा जो जानकारी मिलती है, कब आरटीआई आया, इसके बारे में देखेंगे। फिर हम देखेंगे कि आधार, जो आधार कार्ड है वो उससे संबंधित देखेंगे। फिर इसमें क्या टॉपिक दिया हुआ है, ऑनलाइन गेमिंग गेमिंग का विनियमन के बारे में, जो पैसे नहीं लूडो वूडो खेल के पैसे कमा उनके बारे में देखेंगे। आईपीएल आईपीएल भारत में उपभोक्ता संरक्षण के बारे में देखेंगे। ऐसे कई टॉपिक हैं, इनको और भी देख लेते टॉपिक क्या क्या है, क्या जा रहा है।
अब सेलिब्रिटी इन्फ्लुएंसर इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंस करने इन्फ्लुएंस करने वाले और वर्चुअल इन्फ्लुएंसर के लिए दिशा निर्देश, जो सेलिब्रिटी होती हैं, जो टिकटॉकर होते हैं, इंस्टाग्राम पे जो लोग होते हैं, कैसे कैसे लोगों को अपने तरफ इन्फ्लुएंस करते हैं, उसके बारे में देखेंगे। शब्द भी सही से नहीं निकलते हैं कभी कभी तो। अब उसके बाद अनुसूचित जाति और अन्य पारंपरिक वन निवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006 वन प्राधिकरण के बारे में देखेंगे। उसके बाद महत्वपूर्ण सुर्खियां हैं जो कि आपका ज़्यादा नहीं, थोड़ी बहुत है, दो पेज में भी खत्म हो जाएगा। तो बस ज़्यादा नहीं, दो दिन तीन दिन और मतलब तीन वीडियो और लगेंगे, फिर उसमें पूरा कंप्लीट हो जाएगा। एक मिनट को कर देते हैं, यहाँ पर नहीं तो कल ढूंढना पड़ेगा। ठीक है, मिशन कर्मयोगी ये देख लीजिए, सिविल सेवकों की क्षमता का निर्माण के लिए आ रहा है, तो इसको हम कल करेंगे। लेकिन उससे पहले वीडियो समाप्त करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको मेरे समझाने का तरीका पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी ऑन कर लें और साथ ही साथ हो सके तो अपने छोटे-छोटे नोट्स भी बनाते रहिए कि आप जब रिवीजन मोड पे आए तो आपको उत्तम रिवीजन हो जाए। अब जैसे मुझे रिवीजन करना होगा मैं क्या करूँगा, मैं ये पीडीएफ खोलूंगा, जहाँ जहाँ मैंने येलो मार्क किया है मैं उसको एक बार देख लूँगा, मुझे तुरंत रिवीजन हो जाएगा। वैसे आप लोग भी कर लीजिए, ठीक है। चलिए वीडियो समाप्त करते हैं, धन्यवाद।